जय श्री बालाजी की स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल पर। आप देख रहे हैं Astrology gurukul. हनुमान जी जो हैं उनको संकट मोचन कहते हैं। कहते हैं कि जहां हनुमान जी की नियमित पूजा होती है वहां कोई भी नेगेटिव ऊर्जा है वो वास ही नहीं कर सकती। इसलिए हर घर में हनुमान जी की मूर्ति और तस्वीर आपको मिल ही जाएगी। बट वास्तुशास्त्र के अनुसार हनुमान जी की मूर्ति को अगर आप सही दिशा में और सही स्थान पर नहीं रखेंगे तो इससे आपको फ़ायदा नहीं मिलने वाला। और अगर आप सही दिशा में और सही स्थान पर रखेंगे तो इससे आपको जीवन में बहुत बड़ा लाभ मिलेगा और राम जी की कृपा आप पर बनी रहेगी। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप हनुमान जी की तस्वीर है वो कौन सी दिशा में और किस जगह आपको रखनी चाहिए। देखिए, वास्तुशास्त्र के अनुसार हनुमान जी की मूर्ति और तस्वीर को ऐसे रखना चाहिए कि हनुमान जी दक्षिण दिशा की ओर देखते रहें। हनुमान जी काल के नाशक हैं और दुष्टों को यमलोक पहुंचाते हैं, इसलिए हनुमान जी का मुख है वो दक्षिण दिशा की ओर होना चाहिए। माता दुर्गा और काली को भी इसी तरह रखने का विधान है। जहाँ तक हनुमान जी की बात है तो हनुमान जी ने दक्षिण दिशा में स्थित लंका में ही सबसे ज़्यादा पराक्रम दिखाया था, इसलिए हनुमान जी का मुख है वो दक्षिण दिशा की ओर होना चाहिए। अगर आपको करियर में उन्नति और तरक्की चाहते हैं तो हर किसी की ये इच्छा रहती है कि मेरी भी उन्नति हो, तरक्की हो, लेकिन घर में मौजूद नेगेटिव ऊर्जा और ग्रहों के प्रतिकूल प्रभाव के रीजन से कई बार व्यक्ति है वो उलझा रहता है और मेहनत के बाद भी उसको सफलता नहीं मिल पाती। ऐसे में देखिए हनुमान जी की ऐसी तस्वीर जिसमें हनुमान जी हाथ में पर्वत लिए हुए उड़ते नजर आते हैं, उन्हें ऐसे लगाएं कि इनका मुख दक्षिण दिशा की ओर हो। ये भी ध्यान रखें कि तस्वीर ऐसे लगी हो कि आते जाते इन पर नजर जाए। इससे करियर में आपके बहुत प्रगति होगी। जीवन में जिम्मेदारियों को निभाने के लिए आत्मविश्वास बेहद ज़रूरी है। आत्मविश्वास की वृद्धि के लिए पर्वत उठाते हुए हनुमान जी की तस्वीर को आप घर में रखते हैं तो बहुत ही फायदेमंद रहता है। इस तस्वीर को घर में ड्राइंग रूम या फिर हॉल में लगानी चाहिए। पूजा घर में ध्यान मुद्रा में बैठे हुए हनुमान जी की तस्वीर लगानी चाहिए। इससे भक्ति भाव का संचार होता है। घर में इन दोनों तस्वीरों को रखने से नियमित इनके दर्शन से आत्मविश्वास बढ़ता है, सेल्फ कॉन्फिडेंस आता है और आप जिम्मेदारियों को बखूबी निभा पाते हैं।
हनुमान जी को कुछ तस्वीरों में पंचमुखी रूप में भी दिखाया गया है। कथा है कि अहिरावण का अंत करने के लिए हनुमान जी ने अपने दिव्य रूप धारण किया था, जिसमें उनके पांच मुख प्रकट हुए थे। तो वास्तुशास्त्र के अनुसार हनुमान जी की ऐसी तस्वीर और मूर्ति रख, घर में रखने से सभी दिशाओं का वास्तु दोष दूर हो जाता है और घर में सुख समृद्धि आती है। घर में हनुमान जी की तस्वीर को कभी भी शयन कक्ष में नहीं लगाना चाहिए। हनुमान जी ने सूर्यदेव से ज्ञान प्राप्ति के लिए एक शर्त के रूप में सूर्य की पुत्री सुवर्चला से विवाह किया था, बट कभी भी हनुमान जी गृहस्थ जीवन में नहीं रहे, इसलिए हनुमान जी बाल ब्रह्मचारी कहे जाते हैं। ब्रह्मचारी होने के कारण से गृहस्थ लोगों को बेडरूम यानी शयन कक्ष में हनुमान जी की तस्वीर है वो कभी नहीं लगानी चाहिए। अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई तो एक लाइक कीजिए और अभी तक इस चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए, बेल बटन को प्रेस कीजिए। कमेंट बॉक्स में जय श्री बालाजी की लिखना ना भूलें।